हमें पूरा यकीन था कि मोदी जी अब जब अपना दूसरा कार्यकाल संभालेंगे तो भारतीय राजनीति के इतिहास में एक स्वर्णिम अध्याय लिखेंगे और स्वर्णिम युग की शुरुआत होगी और स्वर्णिम युग कहलाएगा मोदी जी का ये कार्यकाल। हमने कई दफ़े पोस्ट डाला फेसबुक पे, कई जगह पे, और मोदी जी उन उम्मीदों पे पूरी तरह से खरे उतर रहे वो हर वो फैसला ले रहे हैं जो राष्ट्र हित में है, जो देश हित में है, जो लोगों की हित में है, जिसका जो हक है उसको वो दिला रहे हैं बिना हिचक के, बिना अपनी छवि खराबी के। लोग मुझे क्या सोचेंगे, लोग मुझे दोबारा चुनेंगे या नहीं चुनेंगे, बिना किसी वोट बैंक के वो जिस तरह के फैसले ले रहे हैं, हमें उनसे यही उम्मीद थी और इसीलिए हमें उन्हें चुना था। नमस्कार हिंदुस्तान, स्वागत है आपका मेरे चैनल Nandini's Way में। मैं नंदिनी, कैसे हैं आप लोग? मुझे उम्मीद है बहुत अच्छे होंगे और अच्छे ही रहना। और कोरोना नियमों का कृपा करके पालन कीजिएगा, क्योंकि कोरोना पहले और दूसरी बार से इस बार दो महीने पहले टपक आया है, सभी को पता है जनवरी में ही आ गया और कई जगह लॉकडाउन लगे हैं फिर से। और कोरोना नियमों का पालन कृपा करके शिद्दत से कीजिएगा, ये मजाक नहीं है। हम देख चुके हैं क्या पिछले दो लहरों को, पिछले, हालांकि लोगों का कहना है कि ये नहीं है इतना नुकसानदायक, लेकिन फिर भी हमें सतर्क रहना है। और मोदी जी के फैसले लाजवाब है। हमें हमें ये पूरा यकीन था कि मोदी जी अगर दोबारा आए तो मोदी जी भारतीय राजनीति में स्वर्णिम अध्याय जोड़ेंगे, स्वर्णिम युग कहलाएगा मोदी जी का राजनीति का दूसरा कार्यकाल। उन्होंने उसके बाद छः महीने के बाद ही जो ताबड़तोड़ फैसले लिए हैं वो काबिल तारीफ़ हैं और हम उनके हर फैसले में उनके साथ हैं, क्योंकि वो हर फैसला राष्ट्रहित में लेते हैं। और चाहे उन्होंने तीन तलाक कर लिया, लोग उनको कहते हैं कि मुस्लिम विरोधी है। एक महिलाओं के हक में जो उन्होंने फैसला लिया, एक हमें कहीं से भी नहीं लगता कि उनकी सोच मुस्लिम विरोधी है। और दूसरी चीज़, अभी अब और जो फैसला लिए जाते हैं भी बात होना ही होना है, क्योंकि इस तरह के फैसले किसी ने लिए नहीं आज तक। अब सब कहेंगे कि पहले इस तरह की भी बात नहीं हुई, लेकिन पहले इस तरह के फैसले भी तो नहीं लिए गए। जो अभी जो <clears throat> उन्नीस सौ बहत्तर से जो हम इंडिया गेट पर अमर जवान ज्योति का जो निर्माण हुआ था, उसे अभी अमर जवान ज्योति की लौ को अब वार मेमोरियल में मर्ज कर दिया गया है और इसको मर्ज किया गया है। को बोलने वाले बहुत कुछ बोल रहे हैं, चाहे राहुल गांधी, अखिलेश यादव, हम उनके हमने उनकी बातों को अब सुनना ही बंद कर दिया। युवा कहते हैं उन्हें लोग, वो देश हित में वो क्या काम कर रहे हैं, क्या सोच रहे हैं, उन्हें उन्हें क्या लगता है कि मोदी जी जवानों का अपमान करेंगे? वो कोई ऐसा काम, किसी को ठेस पहुंचाने वाला काम मोदी जी कभी नहीं कर सकते। और उन्होंने उन्हें क्योंकि अपना कहीं ना कहीं से उनको और कोई काम मिल नहीं रहा है, तो उन्हें इसी तरह से विवादों में रहना है, इसी तरह से अपनी जो है राजनीतिक जो अपनी रोटियाँ हैं फ़ायदे की इसी तरह से सेकनी है, जबकि गलत है और उन्हें पता होना चाहिए इससे उनको नुकसान ही हो रहा है। मोदी जी ने कभी किसी को ठेस नहीं पहुँचाई, मोदी ने कभी किसी के आ, का अपमान नहीं किया, वो भी जवानों का अपमान करेंगे। खैर वो तो जो भी है, लेकिन मोदी जी ने जो भी फैसले लिया हम उनके हर फैसले के साथ हैं। न तो मुस्लिम विरोधी है, न वो आ, किसी के विरोधी वो नहीं है। उनका उनकी सोच सिर्फ़ और सिर्फ़ राष्ट्रहित है और सबका साथ सबका विकास जो उन्होंने नारा दिया है उनकी पार्टी ने, उस पर हर हाल में खरे उतरे हैं। क्योंकि हम तो हर जन जन पत्रकार तो उनके पास जाते हैं, जो लोग उनके जान पहचान के, जिनके चाहते हैं कि इंटरव्यू दें, हम तो हर तरह के लोगों से मिलते हैं। तो सारे लोग अब मोदी जी की सोच किसी की विरोधी नहीं है, वो सिर्फ़ राष्ट्रहित ऐसी विरोध, राष्ट्रहित की सोच है, सबका विकास और सबका साथ। अभी तक जितना हम देख पा रहे हैं, चाहे वो तीन तलाक हो, मुस्लिम महिलाओं के हित में ये फैसला बहुत बड़ी बात थी। ये जो भुगतता है उसको पता होता है कि ये चीज़ें क्या होती हैं। और तीन सौ सत्तर हमने पोस्ट ही तब डाला था कि तीन सौ सत्तर हटाओ और हम तीन सौ सत्तर ऊपर से, तीन सौ से ऊपर जो है सीटें ले जाओ। हमने उन्हें सीट दे दिया, उन्होंने वो फैसला लिया। तीन सौ सत्तर एक बोझ था हमें दिया हुआ तोहफा, वो उनसे उन्होंने हिंदुस्तान को मुक्त कराया। राम मंदिर हिंदुओं की आस्था, जैसी एक बच्चे के बाप के बिना पहचान नहीं है, वैसी सनातन और हिंदुत्व के राम के बगैर पहचान नहीं है। ये बहुत बड़ी उपलब्धि है और बहुत बड़ा जो है कहूँगी मैं हिंदू के ऊपर ये एहसान ही कहूँगी मैं उसे, क्योंकि किसी और ने कभी ये नहीं सोचा कि हिंदुस्तान के अंदर हिंदुत्व की जो पहचान है वही लटका हुआ है, उसी को उसका उच्च स्थान नहीं मिल पा रहा है। जीएसटी उन्होंने लागू की, जो लटके हुए फैसले थे उन्होंने सब लिए, तो कहाँ से ये राष्ट्र विरोधी हो गया, कहाँ से ये दूसरों के विरोध धर्म विरोधी हो गए। और जिसका जो हक था उन्होंने दिलाने की कोशिश की। उन्होंने राष्ट्रीय, उन्होंने राजीव गांधी जो है खेल पुरस्कार का नाम बदल बदला, वो भी उन्होंने गलत, क्योंकि जो जो काम जिसका जो हक है उसको मिलना चाहिए। राजीव गांधी उन्होंने जिस जिस क्षेत्र में उपलब्धि हासिल की है उन्हें उसी क्षेत्र में उनके नाम का पुरस्कार होना चाहिए। उन्होंने ध्यानचंद का नाम के बदल के ध्यानचंद के जी के नाम को किया गया, क्योंकि वो सौ प्रतिशत, दो सौ प्रतिशत उसके हकदार थे, क्योंकि उन्होंने उस क्षेत्र में उपलब्धि हासिल की थी। और उस क्षेत्र में जाने वाले जो भी लोग होंगे, जो बच्चे होंगे, उन्हें लगेगा यार कि हमें इस, इन्होंने इतना बड़ा काम किया है, आज इनके नाम से ये पुरस्कार है तो हम भी उस, उस, उतनी मेहनत करने की कोशिश करें। जो सही चीज़ है, जो सही रास्ता वो दिखाने की कोशिश कर रहे हैं, फिर भी मोदी जी राष्ट्र विरोधी हो गए, फिर भी मोदी जी मुस्लिम विरोधी हो गए। मुझे तो अभी तक कि उनकी ऐसी सोच कहीं से भी नहीं लगी कि वो छोटी जात, बड़ी जात, ये धर्म, वो धर्म, कुछ नहीं। उनकी सोच सिर्फ़ और सिर्फ़ राष्ट्र हितैषी है, जन हितैषी है। अभी तक मैं यही कहूँगी कि उनकी जो सोच है वो सिर्फ़ राष्ट्र हितैषी है। सबका साथ, सबका विकास जो उनकी जो उन्होंने नारा दिया उस पर वो बिल्कुल खरे उतरे। और अभी ये सिर्फ़ ई श्रम, अभी मुझे पता नहीं था ये चीज़ कि ई श्रम जो है ये खाते खुलवाए गए, खातों में ई श्रम से लोगों के पैसे आ रहे हैं। जनधन खाता जो लोगों ने खोला, कितना फ़ायदा आज लोगों को हो रहा है, आज पता चल रहा है उस चीज़ का। जितने गरीब लोग हैं उनको इतना फ़ायदा हो रहा है इसका, उनके खातों में सीधे पैसे आ रहे हैं। ई श्रम से अभी मैंने किसी कई महिलाओं को और पुरुषों को बात करते हुए सुना था कि हज़ार हज़ार रुपया जो है हम, हमें हमारे खातों में आ रहा है। ई श्रम हमें एक कार्ड बनाना है। मैं कहा ये, ये मैं मैं समझ रही थी कि एटीएम कुछ बोल रहे हैं, कह रहे नहीं ई श्रम कोई कार्ड है, वो कुछ बनाना पड़ा, ई श्रम से हमारे जो है खातों में पैसे आ रहे हैं। वो मुझे उनके द्वारा पता चला। ये जन धन खाता अगर नहीं खोला होता तो कहाँ से आते, तो कहाँ से उनकी विरोध, उनकी सोच पूंजीपतियों वाली होगी। जो राहुल गांधी कहता है कि हमेशा उनकी सोच पूंजीपतियों के लिए होती है। मैं सबको यही बोलती हूँ, चाहे अब कोई भी है, राज, राजनीति में जो अच्छा काम करेगा वो आएगा, चाहे राजीव चाहे राहुल गांधी है, चाहे अखिलेश यादव है, कोई नया अगर आना चाहता है तो उन्हें कम से कम राष्ट्रहित ऐसी सोच रखनी पड़ेगी, वो फैसले लेने पड़ेंगे बिना डरे, बिना अपनी जो राष्ट्रहित में है। वो ये सोचे बगैर कि लोग क्या कहेंगे, हमें वोट मिलेंगे या नहीं मिलेंगे, इनके वोट मिलेंगे या नहीं मिलेंगे, ये कभी नहीं सोचा मोदी जी ने, इसीलिए हम उनके साथ हैं। हाँ, कभी कभी गलतियाँ हर इंसान से होती है, कमियाँ सब में होती है, कुछ ना कुछ चीज़ें हो रहती हैं, लेकिन इतने बड़े बड़े फैसले लेने के लिए हिम्मत चाहिए। देश को आगे बढ़ाने के लिए, राष्ट्र को आगे ले जाने के लिए इन्हीं फैसलों से जो है देश आगे बढ़ता है, राष्ट्र आगे बढ़ता है। सिर्फ बोल देने से नहीं होता कि हमने चुनाव में सिर्फ घोषणा पत्र में लिख दिया, चुनाव होते ही हम भूल गए। मोदी जी ने दूसरे काल का कार्यकाल में जो काम किया, उन्होंने निश्चित रूप से भारत के राजनीतिक इतिहास का चेहरा बदला है। विरोधियों को मिर्च भी लगी है, आग भी लगी है, जलन भी हुई है, बहुत कुछ हुआ है, लेकिन हम, हमारा कोई राजनीतिक नेता हमारा रिश्तेदार नहीं है, जो हित, जो, जिसके लिए हम नेताओं को वोट देते हैं। नेता जब वो काम करते हैं तो हम उनके साथ हैं, हमें खुशी होती है। और मोदी जी ने वो काम किए, जो जो हमने उन्हें बोला, मोदी जी ने वो सारे काम किए। और अब रही बात रोज़गार, युवाओं के लिए रोज़गार की बात कर रहे हैं लोग बहुत कर रहे मुझे उम्मीद है मोदी जी ने आत्मनिर्भर भारत, अच्छे दिन से लेकर आत्मनिर्भर भारत तक का के लिए मोदी जी हर वो प्रयास कर रहे हैं जो कि देश निश्चित रूप से आत्मनिर्भर होगा और अगला कदम उनका युवाओं के लिए होगा, ऐसा हमारा मानना है। इसलिए अमर जवान ज्योति के पे जो लोग विवाद पैदा कर रहे हैं उन्हें अपने आ, सोच को थोड़ा ठीक करनी पड़ेगी और जो लोग इनकी बातों में आ रहे हैं, सोच एक बार मोदी जी के फैसलों को ध्यान से देखें, समझें तो आप लोगों को समझ में आएगा। जय श्री राम, जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम। बाकी मोदी जी ने जितने फैसले लिए हैं वो राष्ट्रहित में है। बोलने वाले बोलते रहते हैं, हम उनके हमेशा साथ हैं। अगर आपको मेरे विचार अच्छे लगते हैं, आपको भी लगता है कि हाँ मोदी जी के विचार उनके फैसले राष्ट्रहित में है, तो मेरी वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, शेयर कर दीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब भी कर दीजिएगा। आने वाली वीडियोज़ की जानकारी के लिए घंटे आइकन प्रेस कर दीजिएगा। नमस्कार।